हेलो अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे से होंगे। तो आज हम बात करेंगे और आपको दिखाऊंगा मैं कि सऊदी के अंदर में जो ट्रेलर चलाने वाले आते हैं उनकी ड्यूटी कैसी होती है, कितनी सैलरी मिलती है, क्या ओवर टाइम होता है, क्या एक्स्ट्रा इनकम होता है, कितनी सैलरी स्टार्ट होती है नए लोगों की, पुराने लोगों को कितनी सैलरी मिलती है, और कहाँ से सामान या रम्मल या मिट्टी, मिट्टी तो यहाँ मिलता नहीं है, रम्मल ही कहाँ से वो फील करते हैं अपनी गाड़ी में, कहाँ से भरते हैं, कितने घंटे वो काम करते हैं, कहाँ खाना खाते हैं, ठीक है। इन सब बारे में मैं आज आपसे बात करूँगा, तो मेरे साथ बने रहिए इस वीडियो में। जो वीडियो मैं पोस्ट करूँगा वो वीडियो बाबू भाई की यूट्यूब चैनल से ली हुई है, तो फिर आप बने रहिए मेरे साथ में। तो वीडियो शुरू करते हैं, वन टू थ्री। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। ये बाबू भाई गाड़ी चला रहे हैं, ठीक है, आप देख सकते हैं हम लोग अभी मेन रोड पे हैं। तो एक रास्ता है ज़िंदगी जो थम गए तो कुछ नहीं, एक रास्ता है ज़िंदगी जो थम गए तो कुछ नहीं, ये कदम किसी मुकाम पे जो जम गए तो कुछ नहीं, एक रास्ता है ज़िंदगी जो थम गए तो कुछ नहीं। बस भाई यही ज़िंदगी है हमारे बाहर देश की, यही लाइफ स्टाइल है भाई। इसी रास्ते पे हम सुबह से शाम हो जाते हैं, कब भूखे पेट चल लेते हैं, कब सिर्फ पानी पी के रह जाते हैं। हर हमारे घर वाले कभी भी फ़ोन करते हैं तो हम हंस के बात कर लेते हैं। तो ज़िंदगी यही है भाई बाहर देश की। लोग सोचते कि हम बहुत पैसा कमा रहे हैं, लेकिन हमारी सच्चाई हमारे अलावा कोई नहीं जानता। तो बाबू भाई गाड़ी चला रहे हैं, ये रही अंदर से पूरी गाड़ी, आप देख लो केबिन हमारा, ठीक है। ये ट्रक है मर्सिडीज बेंज का। बाबू भाई ये देखो गाड़ी चला रहे हैं, देख लो ऊपर देख रहे हैं। <laughs> गाड़ी सौ की स्पीड में चल रही है, ठीक है। तो आप लोग देखिए ये रास्ते पे हैं हम लोग, बस चल रहे हैं और चले ही जा रहे हैं। आप लोग अगर चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियो बहुत मुश्किल से बनती है और दिल को बहुत दुख होता है कि हम लोग कहाँ आकर के काम कर रहे हैं, कहाँ आकर के मेहनत कर रहे हैं। अगर हमारे इंडिया में अगर काम होता तो हम ज़रूर काम करते हैं इंडिया में रह, रह करके, लेकिन हमारे यहाँ काम तो है लेकिन सैलरी नहीं है जो कि हमारे बचत के हिसाब से काम आए। तो बस दोस्तों चल रहे हैं हम, बाबू भाई हंस रहे हैं। <laughs> ये मुंबई का लड़का बैठा हुआ था बगल में, देख लो। ये पहाड़ है साइड में, राइट साइड में जो आपको मैं दिखा रहा हूँ। देखो भाई ये अलमराई की ट्रक है, छोटी वाली ट्रक जिसको डीएनए बोलते हैं यहाँ पे। इसके अंदर ये जूस वूस सप्लाई होता है, ठीक है। इसके पास में एक लाख ट्रक है, ये एक लाख गाड़ियाँ हैं अलमराई के पास में जो जूस सप्लाई करती है। अब देखते हैं मौका मिलता है तो अभी हम ओवरटेक करेंगे, जल्दी से ओवरटेक करेंगे, बने रहिए मेरे साथ में। अलमराई कंपनी के अगर वीज़ा मिल जाए ना तो बहुत ही लाइफ सेट हो जाती है भाई यहाँ पे। लेकिन अलमराई में ज़्यादातर जो है ना ट्रक जो चलाते हैं या ट्रक ही ज़्यादा चलाते हैं तो इनमें दो आदमी होता है, एक पीछे सामान उठाने वाला रखने वाला, एक ड्राइवर होता है तो जो कि हैंड से बिल ही काटता है वो मशीन के द्वारा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या है ना कि यही तो सिर्फ केरला वाले ज़्यादा आते हैं, हम लोग आप लोग नहीं आ सकते इंटरव्यू दे करके। तो अभी हम गाड़ी में ड्राइवर चेंज करेंगे, जो कि ये मुंबई के भाई आए हैं मुंबई से, ठीक है। ये नए हैं, पहली बार आए हैं यहाँ पे, तो डायरेक्ट ट्रक चलाने के लिए आए हैं। तो इनकी सैलरी पंद्रह सौ रियाल है। तो मैं आवाज़ डबिंग कर रहा हूँ क्योंकि इनकी आवाज़ सही नहीं थी इसलिए, ठीक है। तो भाई पूरा सेटिंग कर रहा है, देखो सीट वीट गियर वियर एकदम पूरा अच्छे से सेटिंग कर रहा है। चल भाई लगा ले भाई गियर, चलो। तो बस हम लोग बस निकल चुके हैं, देख ही रहे हो आप लोग, हम लोग रेगिस्तान की तरफ जा रहे हैं। रेगिस्तान बोलो या जो भी बोलो, यहाँ पे दोनों साइड पहाड़ी पहाड़ दिखेगा आपको पूरा, ठीक है। बस हम लोग चले जा रहे हैं, बहुत दूर जाना पड़ता है, सिटी से चालीस पचास किलोमीटर अंदर जाकर के बीच के हिस्से में बना होता है, जो कि रम्मल हम लोगों को मिलता है, ठीक है। तो हम लोगों की गाड़ी में ज़्यादातर क्या, कभी-कभी हम लोग कचरा लेके जाते हैं, वहाँ पे उतार देते हैं, फिर वहाँ से फ्रेश रम्मल उठाते हैं। रम्मल को, बालू को ना रम्मल बोला जाता है, ठीक है। तो बस भाई ये देखो, ये ड्राइवर भाई है, इनकी सैलरी यहाँ पे दो हज़ार रुपया है, सॉरी दो हज़ार रियाल है। और ये भाई अभी लड़का आया है नया, इसका नाम भी पूछते हैं, थोड़ा बात करते हैं आगे चल के। तो बस चल रहे हैं हम लोग, ठीक है, बने रहिए आप लोग, देखिए। ये देखो भाई यही डंपर सब है, यही आप लोगों को यहाँ पे चलाने को मिलेगा अगर आप आओगे। ऐसे ही यहाँ पे चलती है, सिटी में भी चलता है। और आप कफील के पास आते, ज़्यादातर ये सारा काम कंपनियों का होता है, बड़ी बड़ी कंपनियां लोग जो है इन लोग अपना रम्बल सप्लाई करती है, ठीक है। तो ऐसे ही भाई यही दुनिया है, रम्बल में आके काम करो, धूल में काम करो। बाकी आगे दिखाते हैं। इतनी मशक्क़त के बाद, एक डेढ़ घंटे चलने के बाद हम लोग फाइनली पहुंच चुके हैं, ठीक है। तो देखिए आप, बाकी आगे आप जो है बाबू भाई की आवाज़ सुनेंगे, ठीक है।
यहाँ पे चारों तरफ पहाड़ है और ये यहाँ उधर से कचरा भर के आते हैं और इधर से ये रमल मतलब रेत भर के जाते हैं। यहाँ पे इस तरह से गाड़ियाँ का ट्रेला का काम चलता है। ठीक है, देखो चारों तरफ पहाड़ है, आप देख सकते हैं, दूर दूर तक कुछ नहीं है। एक लोड होके निकल गया। आप देख सकते हो चारों तरफ पहाड़ी पहाड़ है। आप देख सकते हैं इधर कितनी मिट्टी उड़ रही है। ये मिट्टी में सुबह से शाम तक काम करते हैं और यहाँ से कितना किलोमीटर दूर तक कोई पेट्रोल पंप नहीं, कोई हॉस्पिटल नहीं, कोई स्टॉप नहीं, कोई भी होटल नहीं, और पहाड़ों के बीच में इस तरह से गाड़ियाँ लेके आते हैं ड्राइवर लोग, और अकेले ड्राइवर होते हैं, उनके साथ कोई भी नहीं होता है। फिर इसमें लूटने वाले भी लूट भी सकते हैं, अगर कुछ हो सकता है, बीमार भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो ट्रक वाला अकेला इस तरह से सऊदी अरेबिया में ट्रक चलाते हैं और इसको ट्रेला बोलते हैं। और ये दिन में पांच ट्रिप डालते हैं तो उसको पचास रियल मिलते हैं और पंद्रह सौ से पच्चीस सौ तक पगार होता है और दस रियल खाने का मिलता है। रात शाम चार थी चार से पाँच बजे तक काम होता है, फिर वो उसने अपने घर पे चले जाते हैं। उसके बाद इनको मिलता है कभी कुछ डीजल में से थोड़ा बहुत मिल जाता है, कभी कुछ आ, कहाँ खाली करने गए उसने किसी ने पचास सौ रियल दिया। मतलब इस तरह से इंडिया का पचास से लाख रुपया और डेढ़ लाख तक कमा सकते हैं ड्राइवर लोग। मेहनत करनी पड़ती है तब जाके ऐसा होता है। तो चलो थैंक यू. थोड़ा मैं उन लोगों की इंटरव्यू लेता हूँ, पगार कितना है बताता हूँ।
तो ये है बाबू। सलाम अलैकुम,
वालेकुम
क्या हाल है जनाब?
कैफल हाल कुवैत
अल्हम्दुलिल्लाह।
लीला इधर आज फारग है ना तो फिर क्या है?
हाँ हाँ, वो कितने बजे तक ड्यूटी होती है?
ड्यूटी दस बजे तक है।
वो तो आज जुम्मा को ना, नहीं तो चार पाँच बजे तक।
हाँ हाँ चार बजे तक।
और कितना पगार मिल रहा है आपको?
दो हजार।
और, अ, खाने का पैसा और ओवर टाइम?
हाँ मिल रहा।
चलो इस तरह से होता है।
पाँच हजार आ जाती है।
चार पाँच हज़ार रियाल आता है, मतलब पाकिस्तान का डेढ़ लाख तक बन जाता है, दो लाख बन जाता है और इंडिया का लाख बन जाता है।
दो लाख पाकिस्तान। पाकिस्तान का दो लाख।
तो इस तरह से देखो ड्राइवर लोग खड़े होते हैं और वीडियो लंबा हो जाएगा, लेकिन जो भी भाई ट्रेले में आना चाहते हैं पहले पूरी जानकारी ले और इस तरह से मालूमात होना चाहिए। इससे बुरे हालत भी है। ये आप रमल मिट्टी उड़ते ही देख सकते हैं, देखो ये।
सौ सौ। वो मुक नहीं गया बल्कि।
नहीं नहीं। ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਮਾਲ ਹੈ ਯਾਰ। ਮੇਰਾ ਕਿੱਡਾ ਸੰਦੂਕ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਜੀ, ਇਹ ਵੀ ਫੁੱਲ ਭਰੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਦੇਸੀ ਵਾਲੀ ਗੱਡੀ ਵੀ ਭਰੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਅਜੇ ਮੈਂ ਕੱਲ ਇਤਨਾ ਹੀ ਪਿਆ ਹੋਣਾ।
दोस्तों वीडियो एंड करते हैं, ठीक है। तो इन्होंने अपना सारा आपको शेयर कर दिया है। ये अंदर की बात थी जो हर कोई शेयर नहीं करता है, ठीक है। तो आप लोग सेटिस्फाइड हो गए होंगे कि ड्राइवर की जॉब क्या है, कितनी सैलरी है, कैसे रहना है, कैसे काम करना है, ठीक है। तो शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो लाइक कर लीजिए और कुछ पूछना हो तो कमेंट ज़रूर कीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर ज़रूर कीजिए। आपको अच्छा लगा होगा jawaid vlog यूट्यूब चैनल पर, क्योंकि आपको जो यहाँ पे इंफॉर्मेशन हम मैं देता हूँ वो हंड्रेड परसेंट रियल देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने तीन वीडियो डाली हुई है। तीनों वीडियो में जो वीडियो आपने अब तक नहीं देखी है या मेरे चैनल पे आप आए हो पहली बार और पुरानी वीडियो आपने नहीं देखी है तो जाइए पुरानी वीडियो देखिए, वो वीडियो आपके बहुत काम की होगी। Bye bye.